सोमवार की देर रात रईस खान के काफिले पर इक्कीस सैंतालीस से हमले ने सिवान में एक बार फिर गैंगवार और संगठित अपराध के उस दौर की यादें ताज़ा कर दी हैं। लोग दबी जुबान में इसकी चर्चा कर रहे हैं कि क्या एक बार फिर शहाबुद्दीन और रईस खान की दुश्मनी का दौर लौट रहा है। इस बात को और हवा तब मिली जब इस मामले में शहाबुद्दीन के बेटे Osama साहब सहित उनके कुल आठ करीबी लोगों पर मंगलवार को रईस खान ने एफआईआर दर्ज कराई। बाद चुनाव खत्म होने के बाद देर रात घर लौट रहे एमएलसी प्रत्याशी रईस खान पर हुसैनगंज थाना क्षेत्र के महुअल गांव के समीप अज्ञात अपराधियों द्वारा उनके काफिले पर अंधाधुंध फायरिंग की गई, जिसमें एक ग्रामीण की मौत हो गई, जबकि चार लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। वहीं अब इस मामले में रईस खान के बयान पर पूर्व सांसद मोहम्मद शहाबुद्दीन के बेटे समेत कुल आठ लोगों पर एफआईआर दर्ज की गई है। इसमें Osama साहब, चाँप गांव के मोहम्मद आफ्ताब आलम, नवलपुर के गुड्डू मियां उर्फ गुड्डू पिस्टल, ओरमा पंचायत के पूर्व मुखिया साबिर अली, शेखपुरा पंचायत के मुखिया पति और राजद नेता डब्लू खान, महुअल के आज़ाद अंसारी, महुअल के आसिफ सिद्दीकी और उत्तर प्रदेश के मऊ जिला का कुख्यात अपराधी चवन्नी सिंह का नाम है। इसके अलावा कुछ अज्ञात लोगों पर भी आप प्राथमिकी दर्ज की गई है। ये सभी नाम शहाबुद्दीन के बेहद करीबियों का है और इसमें एक उत्तर प्रदेश का शार्प शूटर चवन्नी सिंह भी शामिल है। बताते चले कि रईस खान ने अपने आवेदन में पुलिस को बताया है कि सिवान में उनकी राजनीतिक कद कुछ दिनों से बढ़ रही थी। इसको देखते हुए पूर्व सांसद मोहम्मद शहाबुद्दीन के खेमे में निराशा है, इसीलिए उनकी जान लेने की नीयत से उन पर हमला कराया गया है। सोमवार की रात रईस खान के ऊपर हुए हमले के बाद मंगलवार को दिन भर सिवान में राजनीतिक चर्चाओं का बाजार गर्म रहा। वहीं प्रशासनिक महकमे में भी दिन भर बैठकों का दौर चलता रहा। मंगलवार को सारण के डीआईजी रविंद्र कुमार भी सिवान पहुंचे। एसपी और जिले के सभी थानेदारों के साथ बैठक की। डीआईजी ने बताया कि रईस खान पर हमला मामले में आवेदन पर एफआईआर दर्ज कर ली गई है और आठ लोगों पर नामजद प्राथमिकी दर्ज हुई है। इस मामले में कुछ लोगों की गिरफ्तारी भी की गई है और बाकियों के लिए छापेमारी चल रही है।
है क्या कुछ खास?
क्राइम से संबंधित ही समीक्षा करने आए हैं। अभी हाल के घटनाओं पर समीक्षा की जाएगी, कौन लोग शामिल हैं, इसकी जांच की जा रही है।
सर इस तरह की घटना लंबे समय तक देखने को नहीं मिली थी। क्या लगता है इस तरह की घटना देकर अपराधी बहुत बड़ी चुनौती देना चाहते हैं प्रशासन को?
हाँ, उसके लिए हम लोग तत्पर हैं, पुलिस तत्पर है।
इसमें आधुनिक हथियार का भी यूज़ किया गया है सर ऐसा लगता है।
हाँ, आशंका ऐसी व्यक्त की जा रही है कि आधुनिक हथियार का किया जा रहा है, तो पुलिस उस पर कार्रवाई करेगी और जो भी है उसको जरूर गिरफ्तार किया जाएगा।
लंबे समय से पूर्व सांसद मोहम्मद शहाबुद्दीन के इर्द गिर्द घूमती राजनीति और ताकत पिछले कुछ समय से मोहम्मद शहाबुद्दीन के इंतकाल के बाद खान ब्रदर्स के आसपास घूमनी शुरू हुई है।
बता दें कि खान ब्रदर्स और मोहम्मद शहाबुद्दीन के बीच की अदावत काफ़ी पुरानी है। साल 2002 में रईस खान के पिता के अपहरण से शुरू हुई इस दुश्मनी में कई बार दोनों गुटों के बीच झड़प देखने को मिली और कई हत्याएं भी हुई। पूर्व सांसद के दुनिया से रुखसत होने के बाद Osama के सीधे तौर पर राजनीति में कदम नहीं रखने के कारण पूर्व सांसद की राजनीतिक जमीन को पूरी तरह से अपने कब्जे में करने के लिए खान ब्रदर्स के रईस खान लगातार प्रयास कर रहे हैं। विधानसभा चुनाव में उतरना इसकी महज शुरुआत मानी जा सकती है, लेकिन रईस खान पर AK47 से हमले और रईस खान द्वारा पूर्व सांसद के बेटे Osama को नामजद करने के बाद सिवान में कुछ न कुछ बड़ा देखने को मिल सकता है।